Hello everyone, welcome back to my channel. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह के पुराने मोजे हम सभी के घरों में होते हैं, चाहे वो बच्चों के छोटे हो गए होते हैं, चाहे वो फट जाते हैं, चाहे वो कभी कभी गायब भी हो जाता है कोई कोई पेयर, तो हम उन मोज़ों को उठा के फेंक देते हैं। तो इन मोज़ों का भी बहुत अच्छा अच्छा इस्तेमाल हमारे घरों में होता है, जो हम सभी को नहीं पता होता है। तो आज उन्हीं को ले इसी को लेकर मैंने बहुत ही यूज़फुल वीडियो आपके लिए बनाई है, जो कि मैं आपके साथ 25 टू 30 टिप्स शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं पहली टिप्स कौन सी है। सबसे पहली टिप्स है फ्रेंड्स हमारे किचन में ही। हम जब ऑयल का इस तरह का बॉटल यूज़ करते हैं फ्रेंड्स, तो आप देखते होंगे इसमें ना चारों तरफ से ऑयल गिरा हुआ रहता है, जिससे हमारा प्लेटफॉर्म भी ख़राब हो जाता है। तो आप कोई भी पुराना मोजा बस सारे सॉक्स को वॉश ज़रूर कर लीजिएगा अच्छी तरीके से। इस तरीके से जब आप एक मोजा पहना दोगे ना बॉटल को, तो वो देखने में भी अच्छा लगता है, प्लस कोई भी आपका ऑयल गिरेगा ना तो वो ये मोजा एब्जॉर्व कर लेगा और वो ख़राब भी नहीं होगा और हमारे हाथों से बॉटल भी स्लिप नहीं होगी, प्लेटफॉर्म भी ख़राब नहीं होगा। तो आप इस तरीके से अपने ऑयल के बॉटल में पुराने सॉक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। जितना अच्छा आपका मोजे का कलर रंग बिरंगा होगा ना, उतना सुंदर आपका ये ऑयल डिस्पेंसर भी लगेगा। I hope ये टिप्स आपको अच्छी लगी होगी। अब चलिए देखते हैं अगली टिप्स कौन सी है। अगली टिप्स है फ्रेंड्स शूज़ को लेके। फ्रेंड्स हमारे पास बहुत पार्टी वेयर शूज़ भी होते हैं, कई ऐसे शूज़ भी होते हैं, जूतियाँ होती हैं इसमें स्टोन्स लगे होते हैं। तो अगर हम उन्हें उन्हें हम डेली तो पहनते नहीं तो उनका शेप ख़राब ना हो, उसके लिए आप क्या कर सकते हो, कोई भी पुराना सॉक्स ले लो और इस तरीके से रोल करके उसको रख दो। इससे क्या होता है, आपकी जूतियों का शेप ख़राब नहीं होता है। तो ये टिप्स भी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। उसके बाद फ्रेंड्स इन जूतियों को हम डेली तो पहनते नहीं हैं, तो इनको हम इधर उधर रखेंगे ना तो इनके मोती वगैरह गिर जाते हैं, इनकी शाइन भी ख़त्म हो जाती है ऐसे रखे रखे। तो आप ये जो पुराने सॉक्स होते हैं जिनका इस्तेमाल नहीं करते हैं ना, आप इनमें इनको स्टोर करके रख दीजिए, आपके जूते हमेशा सेफ़ रहेंगे और शेप में भी रहेंगे। अब चलिए देखते हैं हमारी अगली टिप्स कौन सी है। अगली टिप्स है फ्रेंड्स क्लीनिंग को लेके। फ्रेंड्स आप कोई भी पुरानी कंघी और सॉक्स ले लीजिए और उसको इस तरीके से सेट कर लीजिए। अब इसमें आपको जो भी लिक्विड, जैसे आप किचन की सिंक क्लीनिंग कर रहे हो तो आप उसमें हार्पिक वगैरह यूज़ करो, बट अगर फ्रिज वगैरह क्लीन कर रहे हो ना तो जो भी सोल्यूशन आप रेडी करते हो क्लीनिंग के लिए, उससे आप ना फ्रिज का ये रबर जो होता है जहाँ हमारे हाथ नहीं पहुँच पाते हैं, इन रबर को आप इन कंघी की मदद से बहुत अच्छे से क्लीन कर सकते हो। कंघी से उन सारी जगहों की क्लीनिंग हो जाती है जहां हम ठीक से हाथों से नहीं कर पाते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स मेरी अगली टिप्स है जो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है और वो है रबर की जो ऊपर वाला जो इलास्टिक होता है ना फ्रेंड्स, इसका इस्तेमाल आप बच्चों के या अपने बालों को टाई करने के लिए भी कर सकते हो। जितना कलरफुल ये रबर बैंड होगा ना, उतने अच्छे से आपके बाल इससे अच्छे से सेट होंगे। अगला, जैसे आप चूड़ी वगैरह, बैंगल वगैरह पहनते हैं, आटा गूँथते हैं, तो आप उसे इस तरीके से हैंड में लगा लेंगे ना तो आपकी चूड़ी वगैरह नहीं गिरती है नीचे और आप बहुत अच्छे से आटा वगैरह अपना गूँथ सकते हो। उसके बाद फ्रेंड्स अगला इस्तेमाल है इसी रबर का, जैसे आप मसाले के डब्बे वगैरह हो गया, उसे आप इस तरीके से एज ए रबर इस्तेमाल कर सकते हो पैक करने के लिए। तो इस तरीके से आप ना पतली पतली स्ट्रिप्स मोजे की काट सकते हो और इसे आप ना पैकेट वगैरह, डब्बे वगैरह अच्छी तरह से रबर से पैक कर सकते हो। तो इसके मैंने आपको तीन इस्तेमाल बताए जो कि बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। अगले इस्तेमाल है फ्रेंड्स लेगिंग्स को लेके। जैसे कि हम लोग की लेगिंग्स होती है, हम कहीं जर्नी वगैरह में जा रहे हैं, इसमें कोई पॉकेट वगैरह तो होता नहीं है, तो कोई चीज़ अगर हमें रखनी है तो हम कैसे रखें, तो इसका इस्तेमाल भी हम पुराने मोजे को इसमें कर सकते हैं। जैसे कि कोई भी आप पुराना मोजा ले लीजिए, चाहे आप कलर मैचिंग का ले लें, चाहे ऐसे नॉर्मल छोटा सा ले लें, जो बच्चे वाला होता है ना वो और भी अच्छा छोटा सा होता है। उसके बाद आप एक सेफ्टी पिन ले लीजिए और सेफ्टी पिन से इसको अच्छी तरीके से आप टाई कर सकते हैं अंदर की तरफ, ठीक है। तो मुझे ये वाला थोड़ा मैचिंग का लग रहा है तो मैं ये ब्रिंजल कलर का है ना तो इसको ले लेती हूँ। तो इसे आप इस तरीके से या तो आप सुई धागे से भी सिल सकते हो या तो आप तो इसको सेफ्टी पिन से अच्छी तरीके से टाई करके लगा सकते हो। उसके बाद आप अपने थोड़े बहुत जो पैसे हैं या फिर कुछ ज्वेलरी वगैरह है तो वो भी आप इस तरीके से इसमें रख सकते हो। तो ये बहुत अच्छा पॉकेट का काम करता है और बहुत सेफली ये रहता भी है। सेम इसी तरीके से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये वाला आइडिया भी बहुत ही यूज़फुल है, स्पेशली अगर आप जर्नी में जा रहे हैं या कहीं शादी ब्याह में जा रहे हैं तो आप इस तरीके से एक पॉकेट भी अपने पास रख सकते हैं पुराने जो सॉक्स होते हैं। चलिए देखते हैं अगला इस्तेमाल क्या है सॉक्स का। तो फ्रेंड्स इस तरीके से जो अम्ब्रेलाज होते हैं, जो छत्ता होता है ना, उसे हम घर में इस्तेमाल करते हैं। कभी-कभी क्या होता है, इसका जो कवर है वो कभी-कभी क्या मोस्टली गायब ही हो जाता है, इसका जो कवर होता है। तो इसे सेफली रखने के लिए भी आप इन सॉक्स का इस्तेमाल कर सकते हो। कोई भी सॉक्स आप ले लो पुराना और इस तरीके से आप अपने जो अम्ब्रेला है उसको रख दो, कहीं भी रख दो, बिल्कुल भी गंदा नहीं होता है, एकदम सेफली पड़ा रहता है। अगर आप इसे इस तरीके से ना रखें तो आप देखोगे ना इसका फोल्ड भी ख़राब हो जाता है और ये गंदा भी हो जाता है। तो इस तरीके से आप पुराने सॉक्स का इस्तेमाल करके इसे रख सकते हो। उसके बाद फिर अगली टिप्स है, जैसे कि इस तरह के कार्डबोर्ड हमारे पास होते हैं, छोटे-छोटे मग्स के होते हैं। अब ये मग ऐसे देखने में तो अच्छे नहीं लगते हैं, तो आप क्या कर सकते हो, कोई भी सॉक्स ले लो जो थोड़ा ढीला हो गया हो या जो आपके काम का नहीं है, उसे आप इस तरीके से टाई कर सकते हो, जिससे क्या ये बहुत सुंदर भी लगता है और आप इसमें कोई भी चीज़ अपना इस्तेमाल करके रख सकते हो। आप इसका जो नीचे का पोर्शन है इसे बाद में मैं कट कर दूंगी, आप इसे चिपका भी सकते हो, अदरवाइज़ कट भी कर सकते हो। और इसके बाद ये बहुत अच्छा आपका एक बॉक्स रेडी हो जाएगा। आप इसमें कुछ भी बच्चों का रख सकते हो या अपने कुछ हैंकीज वगैरह है उन्हें सेट करके रख सकते हो, जो देखने में भी अच्छा लगता है और पता भी नहीं चलता है कि आपने ये किस चीज़ से बनाया हुआ है। तो देखिए कितना अच्छा ये हमारा रेडी हो गया। अब आप मैं इसे बाद में नीचे से कट कर लूँगी और फिर इसे मैं अच्छी तरीके से इस्तेमाल कर सकती हूँ अपनी कोई भी चीज़ को रखने के लिए। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स अगला इस्तेमाल क्या है हमारे पुराने सॉक्स का। अगला जो इस्तेमाल है फ्रेंड्स वो भी हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। अब जैसे फ्रेंड्स पर्स वगैरह में हम अपने चश्मे को रख लेते हैं। अब हमारे पर्स में क्या बहुत सारा सामान होता है तो हमारे चश्मे में ना स्क्रैचेस वगैरह भी लग जाते हैं। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, कोई भी एक सॉक्स लेके ना उसमें इसको डाल के जब आप रखोगे तो आपके जो चश्मे हैं ना वो पर्स में सेफली पड़े रहेंगे और आपको पता भी रहेगा किस चीज़ में आपने रखा है। और दूसरी बात, सबसे इम्पोर्टेंट बात ना कि इसमें कोई स्क्रैच नहीं लगेगा और ग्लास भी आपकी गंदी नहीं होगी। तो इस तरीके से पुराने सॉक्स के ना ये सब इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है जो हमें पता नहीं होते हैं। तो आज के बाद आप कभी भी सॉक्स को ना फेंकें और इस तरीके से इस्तेमाल करें, आपको बहुत अच्छा लगेगा। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट इस्तेमाल चूड़ियों को लेकर। अब जैसे कि फ्रेंड्स हमारे पास जो चूड़ियाँ होती हैं, हम शादी वगैरह में जाते हैं, काफ़ी अच्छी अच्छी हम लेकर जाते हैं, मैचिंग की नग वाली है, स्टोन्स वाली। तो उन्हें सेफ्टी से रखने के लिए आप इन सॉक्स का इस्तेमाल कर सकते हो कि सॉक्स होता है काफ़ी सॉफ्ट होता है और कई तरह के सॉक्स होते हैं, जो वुलन होता है वो थोड़े मोटे भी होते हैं। तो आप इस तरीके से ना आप अपने सॉक्स को मोजे में डाल के रख के अपने पर्स में रख लीजिए, सूटकेस में रख लीजिए, कहीं भी रख लीजिए, वो सेफली पड़े रहते हैं, वो टूटते भी नहीं हैं, ख़राब भी नहीं होते हैं और आपका हाँ जहाँ आप रखे हो आपको मिल भी जाता है। अब चलिए देखते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट टिप्स कौन सी है। नेक्स्ट टिप्स है फ्रेंड्स सॉक्स का ना मैंने एक ये जो ऊपर का पोर्शन तो खुला ही रहता है, नीचे से भी मैंने इसे कट कर लिया है। इसका मैं इस्तेमाल कहाँ करने वाली हूँ, ठीक है। तो पहले मैं इसे कट कर लेती हूँ, फिर आपको बताती हूँ। इसका बहुत ही अच्छा इस्तेमाल है हमारे पास। तो इसको इस तरीके से कट कर लेंगे और कट करने के बाद आपको क्या करना है, झाड़ू ले लेना है और झाड़ू में आपको ना इस तरीके से फंसाना है। बहुत ईजिली हो जाएगा, आपको देख के ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। उसके बाद आप कोई भी रबर ऊपर लगा लीजिए और एक रबर आप नीचे लगा लीजिए, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आप इसमें ना थोड़ा सा पानी का छींटा दे दीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स इससे आप ना उन जगहों पे जहाँ के आपका हाथ नहीं पहुँचता है उन जगहों पे आप बहुत अच्छे से झाड़ू लगा सकते हो, पोछा भी लगा सकते हो और बहुत अच्छी इससे क्लीनिंग होती है। मैं भी आपको करके बताती हूँ किस तरीके से करना है। अब जैसे टेबल के नीचे हो गया, दीवान बेड के नीचे हो गया, वॉशिंग मशीन के नीचे हो गया, जहाँ हमारा हाथ नहीं जाता है ना, उन जगहों पे आप इससे बहुत अच्छे से क्लीनिंग कर सकते हो और ऊपर की चीज़ों को भी बहुत अच्छे से इससे आप पोंछ सकते हो। तो ये टिप्स आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही यूज़फुल है। उसके बाद फ्रेंड्स अगली टिप्स है पुराने कप को लेके। फ्रेंड्स इस तरह के कॉफ़ी मग्स हम सभी यूज़ करते हैं, जो टूट जाता है फिर हम उन्हें फेंक देते हैं, यूज़ भी करते हैं बट उतना देखने में अच्छा नहीं लगता है। तो आप कोई भी प्रिंटेड मोजा जो बहुत अच्छा कलरफुल है उसे आप इस तरीके से कप को पहना दीजिए। उसके बाद आप देखोगे इसका जो लुक है टोटली चेंज हो जाएगा, कोई भी नहीं पहचानेगा ना कि आपने ये टूटा हुआ कप रखा हुआ है। देखिए कितना अच्छा ब्लू कलर का है, इसमें फ्लावर्स दिखाई दे रहा है। उसके बाद आप अपना लाइटर, पेंसिल, रबर जो जहाँ भी यूज़ करना चाहें ना वो आपके ऊपर है, आप उसे यूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से आप इन सब मोजों का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जैसे फ्रेंड्स हम जर्नी में जा रहे हैं, जर्नी में हम सीज़र वगैरह लेके जाते हैं, तो अगर पर्स में रखें तो हमारे हाथों में लगने का डर होता है, ठीक है। तो आप सबसे अच्छा इसे एक सॉक्स ले लीजिए और सॉक्स में इस तरीके से लपेट के रख लीजिए। इससे क्या होगा, आपकी कैंची में मतलब किसी को लगने का भी डर नहीं रहेगा, आपको एग्जैक्टली पता रहेगा कि आपने इस कलर में ये चीज़ें रखी हुई है। तो जर्नी के लिए ना बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स है। अब अगली टिप्स है फ्रेंड्स, इसको ना आप हाथ में पहन लीजिए कोई भी सॉक्स। आपको अपना फर्नीचर क्लीन करना हो, टेबल क्लीन करना हो, जब आप क्लीनिंग अपने घर की पूरी करें ना तो इस तरीके से सॉक्स पहन के जब आप क्लीनिंग करोगे ना तो आपके हाथ गंदे नहीं होंगे। सबसे बड़ी बात, मोजे से सॉक्स से ना क्लीनिंग बहुत अच्छी होती है, क्योंकि थोड़ा सा खदर मतलब थोड़ा सा ये दरदरा सा होता है ना, तो ये बहुत अच्छी क्लीनिंग करता है। तो जब भी आप क्लीनिंग करें एक सॉक्स ज़रूर हाथ में पहन के करें। अब अगली टिप्स है फ्रेंड्स, देखिए मैंने एक छोटा सा सॉक्स ले लिया है, इसमें मैं डाल दे रही हूँ अराउंड डेढ़ चम्मच चावल। कच्चा चावल है जो आप यूज़ करते हैं वही आप डाल दीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स मैंने इसमें थोड़ा सा डाल दिया है टैल्कम पाउडर, कोई भी खुशबूदार पाउडर आप डाल दीजिए। उसके बाद आप इसे बांध के इसकी पोटली बना लीजिए और इस पोटली को आपको उस जगह रखनी है जहाँ पे बैड स्मेल आती है, जैसे कि हमारा वार्डरोब जहाँ हम कपड़े रखते हैं वहाँ पे सीलन की स्मेल आती है ना, तो आप इस चावल और पाउडर के मिक्सचर को वहाँ रख दीजिए, आपके कपड़ों से कोई स्मेल नहीं आएगी। चावल सारे मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेगा और जो पाउडर रहता है वो बहुत अच्छी खुशबू बिखेरता है। तो इस तरीके से आप इनका इस्तेमाल कर सकते हो। अब अगली टिप्स है फ्रेंड्स शूज़ को लेके। फ्रेंड्स हमारे जो शूज़ होते हैं उसके जो सोल होते हैं ना वो ख़राब हो जाते हैं, फिर हमें जूता जाके मार्केट में दूसरा सोल लेना पड़ता है या फिर अगर पहनते हैं तो पहनने में अनकंफर्टेबल लगता है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, जो भी आपके शूज़ के सोल है ना उन्हें आप निकाल लीजिए और कोई भी दो पुराने सॉक्स ले लीजिए और इन सोल को उसमें डाल दीजिए। इससे क्या होगा, आपके जो सोल है वो ख़राब जो हुए हैं ना वो आपको पहनने में सॉक्स के अंदर चले जाएंगे तो पहनने में आपको अनकंफर्टेबल नहीं लगेगा, प्लस आपको बहुत अच्छा पहनने में ये लगेगा, क्योंकि जो मोजा होता है वो काफ़ी मतलब गद्दीदार होता है।
तो इससे क्या होगा, आपका जो जूते के अंदर सोल जाएगा ना, वो बहुत अच्छा कंफर्ट आपको देगा। आप एक बार ट्राई करना, आपको बहुत ही मज़ा आएगा पहनने में। सेम आप बच्चों के शूज़ हैं, उनके साथ भी ये चीज़ें कर सकते हो। जब भी सोल घिस जाए, ख़राब सोल मतलब सॉरी, जब भी सोल घिस जाए, ख़राब हो जाए, आप इसी तरीके से पुराने जो सॉक्स हैं उनको डाल दीजिए और इस तरीके से आप उन्हें पहना दीजिए। और फ्रेंड्स, जब ठंडी का मौसम होना, ठंडी के मौसम में भी ना आप इस तरीके से डाल के जब पहनोगे ना तो आपके जो पैर के तलवे हैं ना वो गर्म रहेंगे, आपको काफ़ी रिलैक्सिंग लगेगा। तो ये टिप्स ना मुझे पर्सनली बहुत पसंद है और इस तरीके का मैं ज़रूर ट्राई करती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत कंफर्टेबल भी लगता है। जिनके पैर के मतलब नीचे एरियो में दर्द होता है शूज़ वगैरह पहनने से, वो ज़रूर इसे ट्राई करना, उन्हें बहुत आराम मिलेगा क्योंकि ये काफ़ी गद्दीदार लगता है। अब देखिए अगली टिप्स है मेरी, मैंने ये मसा, मसाले का डब्बा लिया। अब आप सोचोगे मैंने मसाले का डब्बा क्यों लिया है। अब फ्रेंड्स, इन मसाले के डब्बों को हमें पहना देना है मोजा। अब मोजा पहना के हम इसमें क्या रखने वाले हैं, ठीक है। अब जैसे एक चश्मा तो मैंने आपको बता दिया, आप मोजे में डाल के रख लो। अब जैसे दो तीन चश्मे फैमिली के हैं, आपको रखना है, तो इस तरीके के मसाले के डब्बे को ना आप मोजा पहना दीजिए। उसके बाद आपके जो भी चश्मे दो तीन आ रहे हैं, जैसा डब्बा है आपका छोटा बड़ा, आप इस तरीके से उसमें दो चश्मे देखिए मैंने डाल दिए हैं और उसके बाद आप इसे पैक कर दीजिए। अब एक ही बहुत अच्छा ऑर्गेनाइज़र रेडी हो जाता है और इससे क्या होता है, आपके जो चश्मे हैं बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते, टूटते नहीं हैं। आप इन्हें पर्स में रख लीजिए और देखिए देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है ना। तो एक मसाले के डब्बे का हमने कितना अच्छा इस्तेमाल कर लिया अपने चश्मे को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी टिप्स अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। और उसके बाद फ्रेंड्स अगली टिप्स है मेरी वाइपर को लेके। फ्रेंड्स, ये तो मैं छोटे वाइपर का आपको बता रही हूँ, अगर आपके पास बड़ा वाइपर है ना तो मतलब ये छोटे वाइपर्स मैं आपको बता रही हूँ, मगर आप इसको बड़े वाइपर में भी कर सकते हो। आप पुराने सॉक्स को इस तरीके से वाइपर में फंसा दो। ये छोटा है तो मैंने एक ही फंसा के आपको दिखाया है। आप इस तरीके से करके ना इसे अपने प्लेटफॉर्म को अच्छी तरीके से पोंछ सकते हो। आपका जो ऊपर का कुछ एक्वा गार्ड वगैरह आपका है या कोई ऐसा एरिया है जहाँ आप पोंछना चाहो तो इससे पोंछ सकते हो, ठीक है। अब बड़ा वाला वाइपर है ना तो उसमें तो एक मोजे से होगा नहीं, तो उसमें आप क्या कर सकते हो, दोनों तरफ से आपको सॉक्स पहनाने होंगे उसको, ठीक है। तो दोनों तरफ से आप उसको सॉक्स पहना दीजिए। उसके बाद जिन लोगों को बैठकर पोछा लगाने में प्रॉब्लम होती है ना, वो इसको इस तरीके से एज ए पोछा इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे बहुत अच्छे से पोछा लगता है, बहुत अच्छे से मॉपिंग हो जाती है। तो एक वाइपर से आप कई काम कर सकते हो, सिर्फ पानी ही हटाने के काम नहीं आता है, आप इससे पोछा भी लगा सकते हो जिन्हें बैठ के लगाने में प्रॉब्लम होती है। अब चलिए देखते हैं फ्रेंड्स अगली टिप्स। तो आप देख रहे हो मैंने एक बॉटल लिया है, इस बॉटल को मैंने पहना दिया है सॉक्स। फ्रेंड्स अगर आप ठंडा पानी रखना चाहते हैं लंबे समय तक ना, तो आप इस तरीके से नए मतलब सॉक्स को साफ़ करके ना इस तरीके से अगर रखोगे तो आप देखोगे आपका पानी काफ़ी लंबे समय तक ठंडा रहता है। सेम गर्म के लिए भी अगर आप चाहते हो पानी आपका गर्म है, आपके हाथ गर्म रहे, आपको पैरों में सिकाई वगैरह करनी है ना, तो आप इस तरीके से गर्म पानी करके सॉक्स पहना दीजिए। फिर आपको जिन एरिया में दर्द है ना, आप उस एरिया की सिकाई करोगे ना तो आपको काफ़ी आराम मिलेगा। सॉक्स ना बहुत अच्छा काम करता है। तो अगली टिप्स है मेरी फ्रेंड्स, कोई भी बच्चे, छोटे बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, आप उन्हें ग्लास में कुछ दे रहे हो ना पीने वगैरह के लिए, तो अगर वो गर्म है या आपको लग रहा है कि उनके हाथों से स्लिप हो सकता है, तो आप इस तरीके से छोटा सा जो सॉक्स बच्चों वाला होता है ना, उसे इस तरीके से फंसा के दे सकते हो। इससे उनका हाथ भी नहीं जलेगा, उन्हें स्लिप भी नहीं होगा और बहुत अच्छे से उसे यूज़ कर पाएंगे, कुछ भी पीना रहेगा उन्हें तो। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स अब अगली टिप्स कौन सी है। अगली टिप्स है फ्रेंड्स मेरी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल, जैसे कि फ्रेंड्स हमारे हाथों में कभी दर्द हो जाता है, ठीक, काम करते करते दर्द पेन हो ही जाता है, तो आप क्या करना, थोड़ा सा जो भी आपको दर्द की दवा है वो लगा लेना और सॉक्स को दोनों एक तरफ से कटा ही रहता है, एक तरफ से और कट करके इस तरह से लपेट लेना। इससे आपको गर्मी मिलेगी और आपके हाथ में जो भी दर्द है, स्वेलिंग है ना, उसमें काफ़ी रिलीफ मिलता है, क्योंकि सॉक्स जो है ना काफ़ी गर्म करता है। तो इस तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हो। अब अगली टिप्स है फ्रेंड्स, मोजे को ना हम इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी क्रॉकरी को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए भी। अब जैसे कि बहुत सारी क्रॉकरी से हमें मतलब इकट्ठी सबका यूज़ नहीं करना है, बट हमें डर भी लगता है कि ये टूट ना जाए और गंदे ना हो जाए, तो आप क्या कर सकते हो ना, इस तरीके से कई सॉक्स आपके पास होते हैं, तो आप जैसा छोटा बड़ा हो, तीन का सेट, चार का सेट, दो का सेट बना के ना कप को इस तरीके से सिक्योर करके रख सकते हो। सबसे बड़ी बात, अगर आप कहीं शिफ्ट कर रहे हो, कहीं आपको शिफ्टिंग करनी है, तो भी आप इस तरीके से सॉक्स के अंदर अपने जो कप्स है, ग्लास है, कटोरियाँ हैं, जो भी कांच की है ना, उन सबको आप इस तरीके से ऑर्गेनाइज करके रख सकते हो। काफ़ी सेफली पड़ा रहता है। फिर आप इसे एक कार्टन में रख दीजिए, बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं, गंदे नहीं होंगे, सेफली पड़े रहेंगे। तो आप कांच का ग्लास रहे ना, कटोरी रहे, उसको भी इस तरीके से आप रख सकते हो। तो ये टिप्स भी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। और चलिए देखते हैं अब अगली टिप्स कौन सी है। फ्रेंड्स अगली टिप्स है मेरी मोबाइल को लेके। फ्रेंड्स जब भी हम जर्नी में जाते हैं ना, क्या होता है मोबाइल में स्क्रैच वगैरह आने का डर होता है, तो आप क्या करना, कोई भी एक सॉक्स पुराना लेके अपने मोबाइल को ऐसे रख दीजिए, पर्स में डाल लीजिए, ना ही आपका स्क्रीन गंदा होगा, ना ही कोई स्क्रैच आएगा और आपका मोबाइल भी सेफली पड़ा रहेगा। तो देखिए मोजे से कितना सारा इस्तेमाल हम कर सकते हैं जिसे हम कबाड़ समझ के फेंक देते थे। अब देखिए फ्रेंड्स इस तरह का इमाम दस्ता हम सबके घरों में होता है। जब हम इसे कूटते हैं तो काफ़ी आवाज़ आती है। तो इसके दो फ़ायदे हैं। सबसे पहले तो हम इसे अगर सॉक्स पहना देते हैं, कोई भी साफ़ मैंने पहले आपको बोला सॉक्स को बहुत अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा गर्म पानी में। तो इस तरीके से जब आप कूटोगे तो आपका जो आवाज़ है वो नहीं आएगा। दूसरा फ्रेंड्स, दूसरा इसका यूज़ आप कर सकते हो इसको कवर बना के, जैसे कि हम खुला तो रख नहीं सकते क्योंकि कीड़े मकोड़े रेंगेंगे, तो आप इस तरीके से सॉक्स और खलबत्ते को एक कवर बना सकते हो, रबर लगा सकते हो, जिससे ये इसका कवर भी बन सकता है। तो देखिए दो यूज़ मैंने बता दिया आपको इसमें सॉक्स का। एक तो आप नीचे बेस की तरह इस्तेमाल कर सकते हो जिससे आवाज़ ना हो, दूसरा आप इस तरीके से कवर बना सकते हो। अगली टिप्स है फ्रेंड्स, जब भी आप किचन की टाइल्स की क्लीनिंग करो आप ना सॉक्स को इस तरीके से ज़रूर इस्तेमाल करो। जो भी सोल्यूशन आप बनाते हो ना उसके आप सॉक्स से वॉश करो, सॉक्स से रगड़ के साफ़ करो, बहुत अच्छी क्लीनिंग होती है क्योंकि सॉक्स में एक दरदरापन होता है जो कि क्लीनिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, जब भी आप क्लीनिंग करो ना सॉक्स का इस्तेमाल ज़रूर करो, या तो हाथ में पहन के करो या तो आप इस तरीके से एज ए रुमाल आप सॉक्स का इस्तेमाल करो, बहुत अच्छी क्लीनिंग होती है। अगली टिप्स है फ्रेंड्स, हमारे जो मोटे मोटे गद्दे होते हैं, ब्लैंकेट्स होते हैं, उन्हें जब हम क्लीन करते हैं ना घर पे, तो आप थोड़ा सा मीठा सोडा और पाउडर को छिड़क दीजिए और उसके बाद मीठा सोडा जो हम खाने में यूज़ करते हैं वही जो स्मेल को दूर करता है, गंदगी को दूर करता है, और पाउडर जो अच्छी स्मेल देगा। और सॉक्स पहन लीजिए हाथ में और इस तरह से क्लीन करिए, सारा डर्ट निकाल देगा, आपका गद्दा एकदम नीट एंड क्लीन हो जाएगा। बहुत ही यूज़फुल टिप्स है, इसे ज़रूर ट्राई करिएगा आप, ठीक है। अगले टिप्स है फ्रेंड्स मेरी सिंक को लेकर। सिंक की क्लीनिंग भी फ्रेंड्स हम इसमें कर सकते हैं। आप कोई भी जो आपका पुराना छोटे छोटे साबुन होते हैं जिन्हें आप फेंक देते हैं ना, उन छोटे छोटे साबुन के टुकड़ों को आप इस मोजे में भर दीजिए, उसके बाद सिंक की क्लीनिंग करिए या फिर जो भी आपको क्लीन करना है बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है। फिलहाल मैंने इसमें साबुन नहीं डाला है, बट आप इसमें छोटे छोटे साबुन के टुकड़े भी डाल के बहुत अच्छे से क्लीनिंग कर सकते हो। तो आज की वीडियो यही तक थी। I hope आपको पसंद आई होगी। Thank you so much. पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.